तो फिल के फैबली एक खतरताक जॉंबी गेम जिसका नाम है डाइंग लाइट 2 उसके अपिसोड नमबर 8 में आप सभी का सवागत है और मेरे भाई अगर आपको जॉंबी जॉंबी जॉर पार्कूर गेम पसंद देना तो सोफी और बार्णी को ये पता चल गया है कि एडिन कमांडर एटोर के लिए काम कर रहा है और फिर ये मेरी चॉइस थी कि या तो मैं सोफी की मदद करू या फिर मैं कमांडर एटोर की मदद करू तो मैंने सर्वाइवर्स का साथ दिया है यानि कि मैं सोफी की मदद कर रहा हूँ और सोफी ने एडिन को प्रॉमिस किया है कि एक पर पीस कीपस को वो विलेडोर से बाहर निकाल दे फिर वो एडिन की मदद करेगी सेंटर में जाने में लेकिन जो मैंने सोफी का साथ दिया है न तो मुझे यह नी समझ भाया रहा है कि मैंने सही किया है या गलत किया है क्योंकि लास्ट इप्रसोड में जैसा अपने देखाओगा कि बार्दी की कमरे से न कमांडर लुकस का वो कटावा टैटू मिला है तो बार्दी का तो ऐसा कहना है कि उसे कोई भसाने की कोशिश कर रहा है तो यह जो मेरी चॉइस थी यह कितनी सही या कितनी गलत है यह तो आज की एप्रसोड में हम लोंको पता चली जाएगा और टेंशन नतलो बिकार वाले साइट मिशन ने करूँगा ऐसे साइट मिशन करूँगा जिसमें तगली बॉस फाइट करने मिले तो आज की गेमप्ले स्टार्टिंगी से बहुत मज़दार होने वाला है इसनी फेल आर्मी खाने पीने कर लेके बैट जाओ और वीडियो को लाइक ने किया इतना फटफट से कर लो भाई क्योंकि जितने जादा लाइक करोगे आप लो उतनी जल्दी अल्दी डाइंग लाइट 2 के एपिसोर्स आते रहेंगे और एक आखरी बात मैंने यूट्यूब एनलिटिक्स में देखा है कि आप में से बहुत लोग डेली वीडियो देख रहे हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे बाई ऐसे चिटिंग नहीं करने कर लो और अब सब्सक्राइब कर लो और अब स्टार्ट क वेट कर रहे हैं यह जो सामने एक बॉस फाइट टाइप का नजर आ रहा है ना यह मुझे लग रहा है कि तकड़ी चीज है और यह वाले बॉस फाइट से अपने को इनाम मिलेगा इनिबेटर्स तो उससे मैं अपनी हेल्थ या फिर स्टाम्ना बढ़ा सकता हूं लेकिन पह यह लोग ना ही देखे तो बढ़े हैं मुझे समझ में नहीं आता है कि गेम में इतने सारे वॉलाटाइल्स भर दिये भाई चेस तो स्टार्ट होगी देखो एक और देख रहा है मुझे बस बस मैं भी तैयारी हूं कभी भी चेस स्टार्ट हो सकती है अच्छा पता है एक खास में भी मैं जादा देर चुपा रहा ना तब भी वॉलाटाइल्स देखी लेंगे तो यहां से निकलते हैं और अच्छी बात यह कि बॉस फ्राइट तक हम लोग अल्मोस्ट पहुँची गए एक पने टेक पने यह जॉम्बी या डॉक्टर स्टेंज वो जो भूत पन के नहीं आता है वैसे ही नहीं लग रहा है भाई इसकी कितने सारे हाथ हैं तो मेरे पास जो सबसे अच्छे वेपन से उनको हाथ में रख लिते हैं क्योंकि यह तो बैंट बजाएगा यह कनफॉर्म है और इस बॉस फाइट की दौरान अगर वॉलेटाइल्स ने देख लिया तब तो भाग नहीं पड़ेगा क्योंकि वो एक सेकंड में मार देते हैं जानते हो न अच्छे यह जो रिजनरेशन बूस्टर है न मेरी हिल्थ को थोड़ा थोड़ा बढ़ाते रहेगा जब कम होने लगी कि तब ठीक है अजब बता है बॉस फाइट के लिए मुझे और तयारी की साथ आना चाहिए कोई बात नहीं इतना में भी हम लोग समाल लेंगे तो ऐसा ही कि देरिक इस बात की बॉस फाइट स्टार्ट की जाए और उससे पहले ना मसल बूस्टर ले ले लेते हैं तो मसल बूस्टर से पाउर बढ़ा लिये लेकिन इम्मुनिटी बूस्टर भी ले ले लेते हैं ऐसा नहीं हो कि इसको मारते मारते मैं जॉम्बी बन के मर जाओं तो आई होब कि आप लुक तयार हो क्योंकि मैं तयार हो स्टार्क किया जाए बॉस्टर वाइट की टाइम टू कम सकम चैन्स से रहने दो फालतूवाल इस ओपिस क्यों आते हैं लेकिन ठीके ठीक है जादा टेंशन लिदी की बात नहीं इसकी आधी हल्थ खतम कर दी है बॉस्टर बॉस्टर पर अब मैं क्या करूँ मतलब बॉलेटाइल तो मुझे एक सेकंड में मार देगा पर यह वाले बॉस्टर अल्मोस्ट मार दिया है थोड़ा रिस्क लेना होगा तो मेरे भाई जादा नहीं दो तीन वॉलेटाइल बस यहां पर भर गया है अचा पता थी आप लोगों ने देखा या नहीं देखा वीडियो पीछे करके देखना वॉलेटाइल मेरे उपर तीन बार जंप मार चुका है वो तो मैं साइट से निकल ला रहा हूं बार बार तो बस मैं अपना इनाम उठा ले तो फिर यहां से निकला जाएगा तो यह बॉस्वाइट इंट्रेस्टिंग इसलिए थी ना क्योंकि वॉलेटाइल भी पीछे पड़ा हूआ और आइथिंक कि वॉलेटाइल बाहर ही है लेकिन मेरा इनाम मुझे मिल यह इनिवेटर उठा लिये हैं क्या बढ़ाया जाए हेल्थ या फिर स्टैम्ना मैं सोच हो ना कि हेल्थ बढ़ाया जाए इस बार अच्छा मुझे लग रहा था कि डाइंग लाइट टू का साइड मिशन इतना अच्छा नहीं होगा लेकिन मज़ा है नहीं तो फिलाल तो मेरी हेल्थ और स्टैम्ना का लेवल सेमी है ना लेकिन मैं सोच हो कि हेल्थी बढ़ाते हैं अच्छा देख रहे हो कॉमबाट में और पारकूर में कितने अच्छा च्छा स्किल्स आ गए हैं लेकिन मैं ले नहीं सकता क्योंकि मेरे पास स्किल पॉइंट जीरो है फिलाल ओ भाई साब ये तो बड़ा तगड़ा स्किल है एक साथ बहुत लोगों को मार सकता हूं मैं बड़ा जबरदस ठीक है जब एक स्किल पॉइंट आएगा तब लिया जाएगा अज़े ये बात तो कंफॉर्म है कि बाहर वॉलटाइल्स मेरे इंतजार कर रहे है इसके बाहर निकलते एक साथ बिना सूचे समझे भागना है तो सोफी ने फाइनली कॉल करकि बजार बुला लेकिन मैं कहां टक ये एडन मरवाना मत भाई अभी प्लीज क्योंकि जितना स्किल पॉइंट है न सब चला जाएगा अगर मैं मर गया तो अज़े छट में जो दर्वाजे बने है न उसको खोलखोल के वॉलटाइल्स आ रहे है मुझे मारने के लिए तो चलो एडन कुछ देर के लिए तो सेफ है अज़े पॉलोंगे यह बोलेटाइल को आसे तलबता हो देखेना बड़ा अच्छा लगता है अज़े बस सीर सोचो कि इतने मज़े ले रहो मैं के एक सेकंड के लिए अगर यूवी लाइट आफ हो गई है तब क्या होगा एडन का तो यह लोग तो जलते राएंग भाई यूवी लाइट में अपने को लेकिन निकलना है यहां से क्योंकि सूफी ने कॉल करकी यह बोला एडन को कि वो लोग मीटिंग करें और वो चाते कि एडन भी वहाँ पर आए तो एडन ने बोला कि क्या तुम लोग तेयार हो मुझे सेंटर में ले जाने के लिए तो सूफी ने बोला कि एक बार तुम मीटिंग में आओ तो सब कुछ तुम्हें बता देगे तो ऐसे तो मैं वेट कर सकता हूँ सुबह होने का लेकिन सुबह में जाने में क्या ही मज़ा है बाई राथी में चलते है ना अचे यह बात आप लोग मेरी आद रखो कि इस गेम में एक टाइम ऐसा जरूर आएगा कि जब मैं घेर के वॉलाटाइल्स को मारूंगा जब एक बार एडन बहुत आदा अपग्रेड हो गया न उसके बात देखना दस्दस वॉलाटाइल को ने न मारा फिर बोलना अप लो मुझे लग रहे कि जादा बोल दिया है लेकिन कोई बात नहीं अब जब बोल दिया है तो देखा जाएगा आगे जाकर अगे जाकर तो इडन बिन मरे अल्मूस्ट बजार तक पहुंचेगे अब किसी ने देख भी लिया तो दिक्कत नहीं है यह वाल्तों के जॉंबिस क्य तो चलो देखते हैं कि पिस की बस को हटाने के लिए सोफी ने क्या प्लान बनाया है यह ऐसा भी हो सकता है कि यह लोग मिलके मुझे दोका दे दे और सोफी की पास जाने स्पहले ना शॉप की पुस से हम लोग मिल लेते हैं जो भी समान खरीदने बेचने का ये सब करी लेते हैं अच्छी ये वेपन महंगा है लेकिन काफी तगड़ा वेपन लग रहे है तो ये तो लेही लिया है पर ये जो एक्स है ये भी मुझे काफी अच्छा लग रहा है तो मैं सोचना हो कि जो मेरी पास फाल्तू के वेपन से है ना उनको बेच देते हैं तो फाल्तू के वेपन्स जादा रखे कोई फैदा नहीं है, कम ही वेपन रखो लेकिन अगर तगड़े वेपन रहेंगे तो जादा वेपन्स का फिस दर्वती नहीं पड़ेगा बस दो वेपन्स और बेचेंगे न काम हो जाएगा, ठीक है तो अब उसको खरीद सकते हैं अज़े मुझे न एकाद बूस्टर्स भी लेना है, क्योंकि देखा न बॉस्ट वाइट के टाइम ये बूस्टर बहुत काम आता है तो एकाद वेपन और बेच देते हैं पैसे के लिए तो आइधिंक आज के लिए काफी शॉपिंग कर लिए सोफी से चल के बात करते हैं ऐसकादि में की में फॉस्टर्सराए व में क्या या हो इसम काफी स этоБाइट कर्यों हая में, जप आवदिटी आवदिट जो में न आव दवदिजश्या चे में फलाई इव फट्य वगलेगे की बास्राए वेवाँ, औार्पास- झाल बना झाल दीवारी और ने आफी को लिड़ haz. Sofie ने वनल सुफी भी और लेडर करी स Paul Kid limite झाल कि रिदों कि सित दीद हो जान प्जान आफ आपल जोफी… वट थ? यहीं ही टेखना। नेखने एज वीस्ट वाद्ट वीवीजीज जा रिंवीजेटा है? वाद्ट एट लुट एट एऩांगे सोर्स अवैस्टियोची then you can make it to the central loop Aden. But first, we have to blow up the windmill. And fast, before Ader gets wind of what we're executive training. Barney, gather our people. Be ready. Roger and Humphrey, go to the armory, provide weapons to anyone capable of fighting. And you Aden, go to Alberto and Vincenzo. They'll walk you through the plan. Okay. Community and freedom Aden. Together we will win. तो काल सोफी को मना कर रहा था देखो तुम पागल हो गई हो हम लोग जंग नहीं कर सकते ठीक है क्योंकि 20 कीपस की पास जादा हत्यार है वो अराम से हम लोग से जीच जाएंगे तो काल सोफी को ताना देने लगे कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हें की बिजली काट देंगे क्योंकि वो मेट्रो टरनल के अंदर है और उन्हें हमेशा बिजली की जरुवात है यूवी लैंप आन करके रखने के लिए तो इसलिए सोफी ने एडिन को बोला है कि तुम जाके ना इनका विंड मिल को डिस्ट्रॉइ कर दो मेरा क्या फैदा होगा मैं सेंटर पर कैसे जाओंगा तो सोफी ने बताया कि देखो एट और जब अपने बेस को डिफेंट ने न कर पाएगा तो वो वहाँ से जाएगा अपने और लोगों को लाने के लिए और जो पीस की पस वहाँ से खाली हो जाएगे तो तुम सेंटर पर आराम से जा सकते हो और सूफी ने बुले है कि विंड मेल अड़ाने का जो प्लान है आगे का प्लान तुमें विंचेंजो बताएगा तो चलो उनसे बात करते हैं ली एक टॉट आप में पर शिंचेंज क्रश्मैंश्य का तेरिय लोगों कि में प्याज पुल्स गाली वे स्ब्सक्राइब जाएब उटार ऐस्ट पूल्से अजदी जाने ही बलो तीनियू We reinforce the armor with titanium we pull from the scrapyard. That's why they're lighter. And better protection. You guys shouldn't be such dicks. Well, why didn't he just say so? We'll see. Thanks, Vincenzo. You didn't have to. It was nothing, Dad. Ah. As for you, those two oafs took the last titanium vests! No, I'm not here for armor. Sophie sent me. You're supposed to bring me in on some plan? The plan? My plan? Carl agreed? Carl agreed! You hear that, Vincenzo? Not Carl. Sophie. You gonna share or do I have to guess? Windmill. We take down the windmill. Bingo! The big windmill that provides power to the PK headquarters. But first, we need the charges that Jack and Joe left at the water tower. Would you bring them to us, Pilgrim? After we blow it up, all the UV lamps in the PK headquarters will go out. That'll allow the infected to attack them. Mm-hmm. Old Villador will be free again. And you, you have a clear route to, uh, uh, you know, the past chemical fallout and to, uh, uh, what's it called? The Central Loop. The Central Loop. Right! How do you know the PK will withdraw and not retaliate? Because Dad designed this windmill. He knows it like the back of his hand. And it's the PK base's only power source. Without it, the PKs won't last another night in Old Villador. But we must act fast before the peacekeepers catch wind of our plans. So, you win? तो एलबर्टो के बात करने की स्टाइल से आपको ये तो समझ में आगे होगा कि ये कुछ-कुछ वर्ड्स भूल जाते हैं तो वो दोनों आत्मी आये थे वो एलबर्टो का मजाख उडा रहे थे एक तो उनको एलबर्टो ने अच्छा आर्मर बना के दिया है पर एलबर्टो के बेटे विंचेंजो ने उन दोनों को टाट की बोला कि देखो ये टाइटेनियम का आर्मर है इसकी पतला है और एक तो मेरे पापा ने इतने अच्छा आर्मर बना के दिया तुम लोगों को और तुम उनी को मजाक उडा रहे हो तो उन दोनों की जाने के बाद एडेन इन से पुशने लगे कि आगे का प्लान आप बताओ कि पीस कीपर्स पे हमला कैसे करना है तो एलबर्टोन बताए कि पीस कीपर्स के पावर सोर्स का ना एकमात्र जरिया वो विंड मिल ले तो एक बार उसको हमने धमाका करके उड़ा दिया तो उनके पास पावर सोर्स का कोई जरिया नहीं रहेगा और विंचेंजो भी बोले लाए कि बिना यूवी लैंप्स के ना वो लोग एक रात सर्वाइब ने कर पाएंगे तो पीस कीपर्स को ना चाते भी भागना पड़ेगा और एक बर वो लोग भागे तो सोफी कभी काम हो जाएगा और एडन भी सेंट्रल लूप में जा सकता है और एलबर्टुन बताया है कि जैक और जो जो एक्स्प्लोसिव लाए थे ना वाटर टावर उड़ाने के लिए तो अभी मुझे वो एक्स्प्लोसिव लेने जाना है और इससे पहले पीस कीपर्स को पता चली ये काम स्टार्ट करते हैं चलो ड़ेगे तो एलबर्टुन बताया कि जैक और जो के एक्स्प्लोसिव वाटर टावर के पास पड़े में हैं तो एक बार एदिन वहाँ पे पहुँचिया तब इनको इनफॉर्म कर दूँगा मैं और अच्छी बात यह ना कि अभी भी रात का टाइम हो रहा है यानि कि बाहर निकलने में काफी मुझा आने वाला है यूवी लाइट से थोड़ा सो में बाहर नहीं आया या वॉलाटाइल देखने लगा तो सूफी का प्लान काफी अच्छा है क्या अगर विंड मिल को डिस्ट्रॉई कर दिया तो उनका पावर सोस खताम हो जाएगा पीस की बसका और क्यूंकि वो लोग यूवी लाम्प ओन नहीं कर पाएंगे तो भागने ही पड़ेगा उनको अब देले देले ना वॉलाटाइल इस कम नजर आएंगी क्योंकि आल्मोस सुबह होने वाली ये क्या है अरे ये वो है एक नजर नहीं आया था क्या नाम था इसका बोल्टर बोल्टर इसके पास अच्छे समान रहते हैं लेकिन है को बोल्टर को पकड़ने का अच्छे एक्स पी मिला पता है और इस गेम में एक्सपी का क्या का में तुस्से स्किल पॉइंट मिलेगा जिसे मैं अच्छे स्किल ले सकता हूँ रात हो चाहे दिन हो लेकिन अजीब अजीब जॉम्बिस की चिलाने की आवाज आती रहती है एक प्रेट एक प्रेट यहां पर इतनी आग क्यू लगे भी है मतलब यह कुछ आलतुफालतो नहीं है एडिन भी सोच रहे कि यहां पर हुआ क्या यहां आग इतनी लगी कैसे क्या बोलब भी सोच को पुछें डेञे हैं अजय के छूर आपी से पुछें नहीं है ये जावने की जावने हैं I'll be in touch रहे थे ना वो लोग दूर तक पहुंच गया लेकिन जहां तक उन्हें पहुंचना चाहिए था वो लोग पहुंचे नहीं और अब उन लोगों ने रेडियो पे जवाब देना बन कर दिया है तो एडन उनको चेक करने जा रहा है और यह सब जब अलबर्टू बताया ना एड एडन ने तो एलबर्टू नों बोला कि देखो एडन समल के रहना क्योंकि हमारे पीच में कोई खबरी है जिसने हमारी सारी इंफॉमेशन पीस कीपर्स को दे दिये और उनका ये भी कहना थे कि एडन देखो ये एक्स्प्लोसिव लाना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि ब क्योंकि एक्स्प्लोसिव लाना थे कोई जिनना और इसके अंडर जॉम्बी से चुपाव था हाँ जलो बात करें बात करें सब्सक्राइब करें तो कि अवरोंस वहां! तो इस बेचारे आदमी ने मरनेस पहले बताया कि पीस कीपर्स ने इनको रोक लिया था और पीस कीपर्स को पहले से बता था कि इनके पास एक्स्प्लोसिव है क्योंकि ऑब्विस थी जो भी खबरी उसने पीस कीपर्स को सारी इन्फर्मिशन दे ही दी है और या आदमी सोच जा था कि कि पीस कीपर्स कितने गदे है सारे एक्स्प्लोसिव यहीं चोड़के भग गए लेकिन मरनेस पहले उस बेचारे आदमी को भी समझ़वे आ गया कि पीस की बस भागे क्यों क्योंकि ये जो लंबा चौड़ा गून है ना इसने उन लोगों को भागने में मजबूर कर दिया तो अब इन सब को मारना है और यहां पर जो एक्स्प्लोसिफ गिरे वे उनको उठा के ले जाना है तो डाइंग लाइट 2 ने मुझे बहुत ही अच्छी दलवार दिये जो कि वौकिंग डेड टीवी सिरीज की दलवार है वो भी में क्यारेक्टर मिशोन की अब पस यह देखते है कि ये किटाना कितने जाना काम किये मैं को जो ये किटाना है पौरफुल तो यहां पर जो भी बॉक्सेज उस चेक करें कि एक्स्प्लोसिफ किसमें है तो इस बॉक्स में एक्स्प्लोसिफ नहीं था लिगिन अभी और भी बॉक्सेज है तो अभी क्या लग रहा है काम खतब है नहीं नहीं अभी तीन बॉक्सेज और है सब को चेक करना है मैं वहीं सोची रहा था कि इतना अराम से मुझे काम कैसे करने दे रहे है अभी मजाक निगर रहो है पूरे आठ एपसोड में अभी यह सबसा आठ अधा तकड़ा वेपन मिला एक और गून है ओके जलो कोई बात ने कोई बात ने इस इतना अच्छा है आप चाला लोँगा यह लंबचोड़ा वला आते रहे कोई दिक्कत नहीं लेकिन यह जो फाल्तूस वंबिस आरे नहीं देखो अच्छा यह सही है आग लभी बस्ती में गून रहे मस्ती में अच्छा लास्ट टाइम यहाद है एक गून को मारने में हालत खराब होगी थी लेकिन अब आराम से मार लिया है तो जादा नहीं बस इसी तरह खुद को अप्ग्रेट करते रहना है ताकि वो जो वालेटाइल से ना एक साथ छे साथ को मारू भाई तब चाकर मेरा यह गेम सफल होगा पता है लेकिन दूर की अभी नहीं सोचते हैं जो बॉक्सें से उनको चक करके एक्स्प्लोसिव निकालते हैं अपना थोड़ो जादा हो रहा है यह तीसरे कुण क्या कर रहा है आपन यह वेपन तलवार से जादे स्ट्रॉंग लेगा मुझे पता दी क्यों मुझे यह पहले ही निकाल देना चाहिए था एक्स्प्लोसिव छोड़के दुनिया भर के जितने बेकार समाने नसब मिल जा रहे हैं तो यह बात तो साफ है कि यहां पर जॉंबी जाना कम नहीं होगे इसलिए जले लिए बॉक्स खोलते हैं निकलते हैं यहां से अज रहे हैं इसलिए होगे फ्राट फ्राट हाथ एक्स्प्लोसिए मादाये हैं दॉद्दिए होगे पी फिर दॉद्द्देनलिता्म को एक्साया है यहत्या भूलगे विए जायाँ विए-फ्ड़के पम्स्पिश्व क्विए पेपोचे आफराफ्श्य पाराब आप जो जब चोड़ कि मुझे सब मिल लाएगा और अब तो यह आखरी बचाई बचाई अगे अग्स बचाई आप अग्स अग्स नहीं है तब कैसे कैसे मिशन आते हैं तो मुझे लगता है कि शाइद 20 की बस मुझे शर्वाइबर्स पे हमला करवाते है या शायद सेंटर में मुझे जाने देते जो कि मैं नहीं गया तो पता दी मैंने सही किया या नहीं कहानी आगे बढ़ेगी तो पता चली जाएगा अचे ये बात पांते हो कि नहीं दिन की टाइम ये गेम कितना इजी लगता है नहीं आराम से बस घूमे जा रहे हैं मस्ती किये जा रहे हैं लेकिन एक बार बस रात हो जाए हाँ अचे दिन में जॉम्बी से जादा एक्टिव गुंडे रहे हैं मुझे नहीं लड़ता है इतना वाल्दू का ताइम नहीं है लेकिन पीस कीपस अच्छा काम कर दे भाई देखें नीचे जॉम्बी कुमार रहे हैं आम लोगों को बचा रहे हैं पता दिन में इन सूफी का स बाते के सही किया या नहीं किया है लेकिन अगर देखा जाए तो अभी कहानी में पीस कीपस बजार की इनोसंट लोगों को भी मार रहे हैं तो इस गेम में कोई सही नहीं है कोई गलत नहीं है बस नजर यह की बात है आँटिल अब के सावच के भी में नहीं है तो आढ़की नही कि रिचा हूच कि रीचा अवता हैं नहीं है तुछ्छ्ष हुच्छ्च्छ्छ्च्छी रुच्छ्छ्छ्ईु ते मुत थिक्ष्टर्पर्टों कि टोबडानाम की सекा तो दो दिखने छिए उन प कर दो वर मैं प्लेदे सही सब्सानी है क मैं की जरत वेक ó Ama जा अेओ मैं का बें writer वर यह जा व लाते हूश क्यों प्क क ही अखाएंग तं तं मैं प्रिप्लने वेली अक्लितार आट विक आरार्रिव थे अ प्रविक्से को कमी का कबальए अग़्िज्या रिजट अग रिजृटिजर रिज दरीजर दरीजरव इन जिर अब उब द्धिज्ष समय शज्जिट वंट रिफ खर अधर चे लिविसर चालीू विछ विप्ट अबिध कहां। हाकॉन्स यिलिए कविछ कहां। तो बजार में जिसने भी गदारी की उसके वज़े से अब इनका प्लान खतरे में क्योंकि पीस कीपर्स ने बाकिए एक्स्प्लोसिफ छीन लिया और इनके पास सिर्फ दो ही एक्स्प्लोसिफ है तो विंचेंजों बताने लगए जो पुराने नाइट रनर्स हैं जो रात में निकलते हैं समान ये सब कलेक करने के लिए उनके पास से वो सारे समान मिल सकते हैं जिससे वो एक्स्प्लोसिफ बना सकता है और अलबर्टो ऐसी एक आत्मी को जानते हैं जो कि हैकॉन को दोस्ते उसका नाव है कीलियन तो इस कीलियन से हम लोग मिल चुके है एपिसोड आइटिंग के टू या थ्री में और ये हैकॉन को दोस्ते और दोनों आर्मी में एक साथ थे तो इसी के पास जाना है अजा याद है ना ये कीलियन बिना मतलब की किसी की मदद करता नहीं है तो उसके पास चलते हैं और देखते हैं कि वो एक्स्प्लोसिफ बनाने के लिए वो सारे समान देगा अजा पीस की पस और बजार के लोगों के बीच में जंग स्टार्ट हो गई है और कभी भी अचानक से पूरी पीस कीपर की आर्मी आ सकती ही इन लोगों को मारने के लिए अच्छे जो भी दूर से इन लोगों की चिलानी की आवाज आती ही ना तो उनकी मैं जाके मदद कर सकता हूँ तो साइड मिशन है तो एक खाम करो आप लोगो कॉमेंटि करो नेक्स एपसोड में जादा साइड मिशन किया जाए क्या क्या कॉमेंटि करी बता ना तो एडिन दर्वाजे पे नौक तो किये जा रहा है लेकिन कीलियन जवाब नहीं दे रहा है ना पता ने तो एडर है या event chili, तो ना बने तोसमान तो परने निवाले थे ज़िए बढसरी दिखा तो मुझे बढसर दिदी दर्वाजेश भции है तो क्या किया जाए उपर से कहीं से जा सकते हैं क्या I think तो उपर से कुछ तो रास्ता होगा अजर जा एक दर्वाजा मिल गया मुझे लॉक्पिक करने का है ठीक है अजर के लियन इतना बदमाशनी है घर पर था ही नहीं इसलिए दर्वाजा नहीं खोल रहा था अब वो तो घर पर नहीं है लेकिन जो समान लेने आया था मैं लेही कि जाओंगा अजर है किलियन और इनके कुछ और दोस्तों की फोटो है अर्मी की समान मिलके निकलते हैं यह से टीधान विमेर्फ किते हैं मैं आचका जाओंगाै है sब्था मैं प्रमांकरमा मैं, मैं प्रम करीißt जाओंगादां विलिए झांगाता मैं । सुरह में बचbies always게 विंचेओी से विंचेजो आपटे चा हलेाँ सब्सक्राइब थे अभी अभी एड़ा? मैं वहाँ दो? विए अभी बुपाँ भी पर उसे रज़े लिगा है और अभी अभी एड़ा है कि अभी अभी बुपाँ जा है जो की चर टीड़ है इंपत कही थैह की ज Main Olympus जी वैस मेंस की ट किते हैं up that's exactly what I'm afraid of हुऌ पी व्षे़िग वारीट, लैला है वे से जॉजए लीज र applic वे से नाच्टार की लां वे से आहा है बो पुम기 तो बजार में वो जो भी आफिये जिसने फीस की बस को सारी ख़बर दिये उसने विंचेंजो के भी बारे में पीस की बस को सब कुछ बता रहे है इसनी वो लग उसके ॉसके पड़ग defects कुछ भीकज बार गया है तो फिर मेरे पापा बजार के सारे लोग को गलत साबित कर दें फिर वो चाहे सोफी हो, काल हो, चाहे कोई भी हो और मेरे पापा हमेशा से कुछ बड़ा करना चाते थे तो यही उनके पास एक मौका है और क्योंकि विंद्मिल के वरे से रेडियो सिंगनल खराब रहा है तो यही विंचेंजो बात भी नहीं कर आएगा तो उसके बिना ही करना है और मैंगी करेओ ये नहीं करना है ये एस्पें है तो मैं रिलाह्च और सोवाँ आरील और भ्रतीर्श दोला अथरोटा लोगशें आवाहिकरए। ल क्यों अधिन कषए चाहिकर सेंपन कोुछेंगा ऐला बीसे शर्म, कि पुछेए है वसा अपचाएー प्रडूसिए वर्फोटीनी टीते है? अचा यह जो इनिबेटर्स मिले न इससे क्या बढ़ाया जाए है हेल्थ या फिर स्टैम्ना तो क्योंकि मेरा हेल्थ लेवल तीन पर चला गया है तो मैं सोच हूँ कि स्टैम्ना भी लेवल तीन पर करी लेता हूं तो यह तीन एक्स्प्लोसिव जाके विंडमेल पर लगाना है ठीक है तो यह अलबर्टु मुझे काफी इंट्रेस्टिंग क्यारेक्टर लगे पता है तो इन्होंने खुद से एक्स्प्लोसिव बना के दे दिया है मुझे लेकिन देख रहो हो भाई साफ कुछ जादा ही उप तो चलो आपर चड़न की तयारी करते है अचा यादे न यह जो हरा किमिकल न इसे भी दूरी रहना है तो यह क्या हो रहा है अचा मुझे लग रहा थी कि मैं सीधे सीधे जाओंगा तो काम चल यागा लगे लिगिन आप इसा नहीं है इस बालेंस बना के जाना होगा कोई ब ह।। वी पीस की बस कि लोग कार्डिंग ड्यूटी ग्यूती लेकिन तेल लेने गाये। तो एक तो लगा दिया है लेकिन अभी भी दो और पाकी है बस एडिन में इतना पुलना चाहोगा कि भाई यहां से गिरना मन अच्छा मजा आ रहा है क्लाइम करने में पता है और एक डर भी बनावा है कि कीरा तो मरे आओंगा मैं तो दो एक्स्प्लोसिब लगा दिये एक और बजगी है लेकिन यहां पर कुछ समान भी है तो उनको लेते उसके बाद लास्फॉला लगाएंगे इतने कम अच्छे अच्छे वेपन्स मिलते है इनों ने जानबुच के ऐसा बनाया है कि आपको कम से कम अच्छे वेपन मिले क्योंकि देखते हो ना कि एक बार अच्छे वेपन मिल जाते तब गेम कितना असान हो जाता है अजय यह टाइम वल एक्स्प्लोसिफ तो नहीं है नहीं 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 बनावाँ यानिक मैं आराम से जा सकता हूं बस बीचे अच्छा नीचे पूला है तो नीचे में जम कर सकता हूं कोई निकत नहीं है So Alberto's good news is that three explosive लगाई उस सर्फा और पिस कि बिजली काट वसे इने This Alberto's funny man, he is sitting asleep and by staying up on a boat he is okay कर रहे ते है तो एदिन को आफर दे रहे कि तुम यह दामाका करना चाहोगी यह तो इतना अचिस पूछ रहे है तो मैं ही करता हूँ और ना मना करूगा तो रूड होगा नहीं तो एदिन करेगा चलोड़ी करेगा यहए तो मैं कर रहे है। दिन करेख विन्चनण इपर हुए नहीं का मैं यह आफर नहीं काम कर रहा है। Vincenzo's calculations? They must be off! So he is saying that my son had the calculations of the explosive to make the calculations, he was wrong So Vincenzo's the explosive to make the machine, he didn't work but now he is making new explosive Before the PKs get here, giving you an armed... We can't rely on radio detonation, not with all the interference What now? This one is guaranteed to blow up the whole windmill Alright, how much time do I have? Let me count. It'll blow any second! Run! But where am I supposed to put it? Where? You have to go back! And? And? Plant it on! Place it on! Put it on! So this bomb can't be fired and he is not telling the whole plan Plant it where? On the generator? No! Not there! Let me guess quickly, everyone is dying Right in the middle of the windmill? I can finish my own sentences! Thank you very much! On the rotor! You have to climb up to the rotor! To the very top? You serious? The bomb's ticking! Aidan! You really think we have time for jokes? So Alberto uncle has completed the whole plan Aidan's weapon Because they have a timer bomb For 2 minutes and 50 seconds And I have to go to the windmill top It's a very big effect! It's fun! That's all right I mean Heeds are really good, but I will also keep up with time एपन एफना लखना ने चान! वह आवपाइब एप वह गई उजयुवाइब एक वनुवाइब लटक के जाना ने वह जाना ने अ तो जैसी ही यह एग वे पर लटक की बढ़राएब यह मिशन भली टाइम वला दे दिया है लेकिन अभी तक के पूरे आठ एपसूर्ट का सबसे एकसाइटिंग मिशन है अच्छे यह देखा मेरा स्टामना अल्मोस्ट खतम था मरते मरते बचाओं मैं एडन पुझे असा क्यों लग रहे है कि तेरो को उचाएपा के बाई चक्कर आ रहे है क्योंगे डिस बैलन्स हो रहा है यह तो लगभग अब लोग उपर पहुंचे गया और अभी भी पहुट टाइम है लेकिन उपर तो पहुंच गया पर नीचे कैसे उतरेंगे अद्धी मेह करते है लेकिन बच्केम अद्धीन बच्का है धमाका नहीं हुआ थोने में धोर इन साल stब्जोन और घृट तकोब एमसMe गणकोब और अक्योर हें इलवर्टों साल título हुलसूर मतीत है कंutक ही अपाई बोर को चुपतिजास पुपता मातरीक अपां सि हमानो है हुआ है वहा है ओके डिवर्डों πजरशाव करते हैं इससंने बच्छेस आपार निए याई अंई भाई मार दिया कि अलबर्टो गो यह गलत कर दिया ना चाहिव ग्रभरी सब्सक्राइब पुर्ण हाई स्ट ने उसिए संगार समड़ा अर। अलबर्टु जिन्दा, अलबर्टु जिन्दा यह अू개को। अव अवे हूही हूँ बाव जी को बाव मार्टु नित हैं अवे हैं को क 매ं अावा है उन्हेवे हैं आरहिन अजेम सर्फ॥ मुझे चीह अणभर्टु कि अब उन्हेँ अग इदे, आदेन, अग अग उघ्ट एप एग अग बालते हैं, तरहा हैंवाँ हैंवार्ट इतए ओध मेढश्थन पहाँ लेख क्यों है, जड़ में का लिए्चेंजो, गया अजब जा इए भाइज वाल्पर टॉ अपराओ का लो, हुड़ रॉ TOP इनका लिए्चेंजो तो दो लिए्चेंजो, था में right not a cook or if are a failure anymore force the peace keepers to withdraw say it was him promise me all right okay and tell him त्षू के लेक्षति से कुलिंगी है टुषाओं कि विम्रू बजय को प्रश्श्ड में प्राओं स्बस्ज्ब्षारों मैं प्राॉब ने एङने गोड को," यह कानना बढो, आलबर्टो को नहीं मानना चाहिए था बहुत अच्छे कारेक्टर लग रहे थे मुझे तो अलबर्टो एडन को बोल रहे थी कि जो धमाका मुझे चाहिए था वो आखेर कार मुझे मिले गया और तुमने एडन पीस कीबस की अच्छे बैंट बजाई इनों ने मरनेंस पहले एडन को कसम दिलाई है कि बजार में जाके तुम सब को ये बोलना ना कि ये जो एक्स्प्लोसिफ था ये विंचेंजो ने बनाया था फिर बजार में कभी भी कोई इनके बेटे को नहीं हसेगा और इनों ने बोला कि मैंने अच्छे को आज तक ये नहीं बोला कि मैं कि इनना प्रॉट फिल करता हूं इसको ये बात प्रॉट करता हूं इसको बोले ना तो फिर से लिने का टाइम आगया या तो मैं अलबर्टो को मेंसेज उनके बेटे को बता सकता हूं या फिर अभी सब बिजी है एक्कान के साथ में सेंटर में जा सकता हूं तो अलबर्टो ने मरनेस परे एडिन से प्रॉमिस कर आए और एडिन प्रॉमिस तोड़ता नहीं इसलिए एडिन जाएगा विंचेंजो के बास है एक्कान गुस्सा हो रहा है क्या तुम भी अच्छा काम करने में लग गया हो चुक्क आप से भी मोका नहीं निकल जाते और इसने मूले कि एक बार मेसेज दो और अगर जिन्दा रहे तब तब तो अगर मैं अलबर्टो को म मैं सेंटर में आसानी सा भी जा सकता था लेकिन मेरा दिल नहीं मानता है ऐसा काम करने का पता है तो कोई बात नहीं इसको अपने करेंगे नेक्स एपसोड में और फिल आर्मी जल्देली वीडियो को लाइक करना और मेरे भाई अगर नए हो तो सबस्ट्राइब करी लेना च आर्टा